उसने मुझे पैसे देने के बहाने वहाँ बुलाया। मैं पेन देने के बहाने उससे मिला। मैं उसे अपना फ्लैट दिखाने के बहाने दिल्ली ले गया। तो फ्रेंड्स, इन सब सेंटेंसेस में हमने यूज़ किया है के बहाने और इस तरह के सेंटेंसेस जो हैं हम दिन में काफ़ी बार यूज़ करते हैं और आज की वीडियो जो है ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में हम इसी तरह के सेंटेंसेस की इंग्लिश जानेंगे। तो मैं हूँ Shreya और आप सभी का इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, हम बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। तो चलिए हम इसको एक एक सेंटेंस से अच्छे से समझते हैं। पहला सेंटेंस है, उसने मुझे पैसे देने के बहाने वहाँ बुलाया। इस सेंटेंस की इंग्लिश होगी He called me there on the pretext of giving money. He called me there on the pretext of giving money. या फिर फ्रेंड्स आप इसको बोल सकते हैं He called me there on the pretext of giving me money. लेकिन जैसा कि हम पहले ही कॉल्ड मी यहाँ पे भी मी यूज़ कर रहे हैं तो सेंटेंस के माध्यम से पता चल रहा है कि उसने मुझे पैसे देने के बहाने वहाँ पे बुलाया। तो अगर आप दोबारा गिविंग के बाद मी ना लगाएं तो भी सेंटेंस आपका करेक्ट रहेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब अपने नेक्स्ट सेंटेंस को देखते हैं। तो यहाँ पे हमारा अगला सेंटेंस है, मैं पेन देने के बहाने उससे मिला। इस सेंटेंस को हम इंग्लिश में कहेंगे I met him on the pretext of giving a pen. I met him on the pretext of giving a pen. Next है, मैं उसे अपना फ्लैट दिखाने के बहाने दिल्ली ले गया। इस सेंटेंस की इंग्लिश होगी I took him to Delhi on the pretext of showing my flat. I took him to Delhi on the pretext of showing my flat. Friends, अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगेगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए जो हमारा फोर्थ सेंटेंस है अब उसको देखते हैं।
और नेक्स्ट है, वह मुझसे मिलने के बहाने शॉपिंग मॉल में आई। इस सेंटेंस को इंग्लिश में कहेंगे She came to the shopping mall on the pretext of meeting me. She came to the shopping mall on the pretext of meeting me. Next है, मैं चाय पीने के बहाने उसके घर गई। इस सेंटेंस को हम इंग्लिश में बोलेंगे I went to her house on the pretext of drinking tea. I went to her house on the pretext of drinking tea. हमारा अगला सेंटेंस है, उसने अपना काम करवाने के बहाने मुझे अपने घर बुलाया। इस सेंटेंस को हम इंग्लिश में कहेंगे He called me to his house on the pretext of getting his work done. He called me to his house on the pretext of getting his work done. तो हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है, और हाँ फ्रेंड्स, एक बात ध्यान में रखिएगा कि आपको इस तरह के सेंटेंसेस की प्रैक्टिस ज़रूर करनी है। और फिर है, उसने बीमार होने के बहाने ऑफिस से छुट्टी ले ली। इस सेंटेंस को हम इंग्लिश में बोलेंगे He took leave from the office on the pretext of being ill. He took leave from the office on the pretext of being ill. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो यहीं पे समाप्त होती है और अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगी तो आगे ही ऐसे वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइएगा ताकि आगे आने वाले वीडियोस का मैसेज आप तक पहुंच सके और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thanks for watching.